मुझे लगता है कि आज फातमी साहब मुझे आपके साथ शुरुआत करनी पड़ेगी, क्योंकि संवैधानिक पद के नजरिए से सबसे उच्च पद पर बैठी राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के अपमान के मुद्दे पर आप लोग नए संसद भवन के उद्घाटन को बॉयकॉट करते हैं, और फिर राज्यसभा के ही उपसभापति के बारे में आपकी पार्टी के नेता कहते हैं कि उन्होंने जमीर बेच दिया। तो क्या ये दोहरा रवैया नहीं है कि एक तरफ आप एक, एक संवैधानिक पद के अपमान के मुद्दे को उठाते हैं और दूसरी तरफ खुद ही अपमान करते हैं? जमीर बेच दिया पद के लिए, वो तो निर्दलीय हो जाता है जब भी कोई ऐसे संवैधानिक पद पर बैठता है।
देखिए,
फातमी जी,
आवाज जा रही है?
जी जी फातमी जी बोलिए बोलिए बोलिए, आवाज आ रही है?
आवाज ही कट गई। हेलो जी, देखिए, सबसे पहले पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मुझे दो मिनट बोलने दीजिएगा।
आ रही है, बोलिए।
और मैं आपसे कहना चाहता हूं कि ये जो लड़ाई शुरू हुई है वो सिर्फ उद्घाटन की नहीं है।
हम्म
जब Parliament के बनने की बात थी तब से बात चल रही है कि माननीय प्रधानमंत्री किसी को Parliament में तो बोलने देते नहीं है, लेकिन जब Parliament की बिल्डिंग बन रही है और आगे आने वाले सैकड़ों साल के लिए बन रही थी, तो उसके बनने से लेकर और उद्घाटन तक में उन्होंने विपक्ष को शामिल नहीं किया।
हम्म हम्म
क्या विपक्ष का मतलब आउट ऑफ Parliament होता है, आउट ऑफ सरकार होता है? वो भी कहीं ना कहीं सरकार के का हिस्सा है, Parliament का हिस्सा है। तो सिंपल बात है कि विपक्ष ने यही मांग की कि आप हमसे बातचीत कीजिए, और चूंकि राष्ट्रपति ही दोनों सदनों के मेन सबसे बड़े लीडर होते हैं, जितना भी आज तक हम लोगों ने जो पहला सेशन होता है सेंट्रल हॉल के अंदर, उसमें राष्ट्रपति आते हैं, उनके बोलने के बाद उस पर अभिभाषण होता है दोनों सदनों में, और फिर आगे सदन का काम होता है। तो अगर एक Parliament बन रहा है तो उसके अंदर अगर हमारे राष्ट्रपति जो कि आदिवासी हैं उनके हाथों से हो गया होता, और फिर उपाध्यक्ष उपाध्यक्ष भी मौजूद रहते, इसमें क्या बुराई है?
हम्म ठीक है, हाँ हाँ,
विपक्ष की मांग सिंपल है, बहुत छोटी सी है कि आप राष्ट्रपति से उद्घाटन कराइए, उपराष्ट्रपति वहां रहे, दोनों तो उन्हीं की चॉइस है।
अब तो हाँ,
और जहां तक आपने जिक्र किया ये जो हरिवंश बाबू का, मैं कहना चाहता हूं कि वो किसी एक पार्टी से एमपी बन के गए थे, और अगर पार्टी ने उनसे कह दिया कि हम लोग इसमें शामिल नहीं हो रहे हैं तो उनको शामिल नहीं होना चाहिए, इसमें कौन सा बड़ी बात है।
ठीक है, हम्म हम्म।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी को तोड़ने फोड़ने का की आदत हो गई है। मध्य प्रदेश की सरकार देख लीजिए आज कैसे बनी, गोवा की सरकार बनी थी पहले, इससे पहले कर्नाटक की सरकार बनी थी, मणिपुर की सरकार, मतलब हर जगह पार्टियों को तोड़ करके ये कैसी डेमोक्रेसी है?
ये कैसी डेमोक्रेसी है, इसको तो प्रधानमंत्री जी बताएंगे कि मैंने एक को तोड़ लिया, मैंने पार्टियों को तोड़ दिया।
तो तो फातमी साहब, आप ये कह रहे हैं कि राज्यसभा के उपसभापति भी अभी भी JDU के ही नेता हैं।
और महाराष्ट्र में किस तरह की सरकार है और और महाराष्ट्र में किस तरह की सरकार है आज जो बनी हुई है, आज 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 अगर आप डेमोक्रेसी की बात कर रही हैं और अगर ये ये अगर वहां पे डिस्कशन के लिए कोई जगह बन रही है तो कृपया करके ये बताइए ना कि आज क्यों नहीं बैठते हो विपक्ष के साथ?
जी फातमी जी, मेरा सवाल तो सुन लीजिए। आपको आपने दो तीन मिनट बोल लिया सर, चार मिनट बोल लिया आपने। सुरेंद्र जी गुस्सा जाएंगे। अरे रुकिए सर, ठीक है। <laughs> मेरा प्रश्न तो सुनिए, मेरा प्रश्न सुनिए। हाँ, ये ये सवाल मैं अभी सुधांशु जी से पूछूंगी आपकी तरफ से।
आज विपक्ष के साथ बैठ के बात क्यों नहीं करते?
हालांकि रोज रोज यही बहस हो रही है कि अधूरा रह जाएगा उद्घाटन अगर विपक्ष के नेता नहीं आएंगे।
आज 21 पार्टियों को आज 21 पार्टियों को क्यों रहना पड़ा बाहर?
फातमी साहब, किसी को सुनने के लिए थोड़ा सा चुप होना पड़ता है।
किसी को अच्छा नहीं लग रहा, सभी चाहते थे कि शामिल हो।
रिक्वेस्ट कर रही हूं, इतने बुजुर्ग नेता हैं, सुनिए तो मेरी बात सर, बात तो सुनिए। आपने अपनी बात कह ली है, मैं पूछूंगी उनसे, रोज पूछ रही हूं कि उद्घाटन अधूरा रह जाएगा विपक्ष नहीं होगा तो, लेकिन प्रश्न का आपने जवाब दिया नहीं।
जी
क्या राज्यसभा के उपसभापति निर्दलीय नहीं होते? आप उनको अभी भी JDU का नेता मानते हैं? क्या आपको नहीं लगता है कि आप स्पीकर के बारे में कहते हैं ना कि स्पीकर अब पार्टी से पार्टी हित में नहीं सोच सकते, वैसे ही राज्यसभा के भी उपसभापति भी तो अब किसी दल के नेता नहीं हो सकते ना।
मैडम, मैं आपको, आप बहुत पुरानी पत्रकार हैं, आप बहुत पुरानी पत्रकार हैं, आपको एक वाकया याद दिलाता हूं। हेलो, मेरी आवाज जा रही है?
बोलिए बोलिए। हाँ हाँ, आ रही है सर।
जी, एक मैं आपको वाकया याद दिलाता हूं कि इसी सदन के अंदर अगर याद होगा होगा आपको, सोमनाथ चटर्जी जो कम्युनिस्ट पार्टी सीपीएम के स्पीकर होते थे, एक वक्त ऐसा आ गया कि सीपीएम सरकार की मुखालफत कर रही थी, तो उन्होंने उस दिन सदन में नहीं आए, वो अपने चैम्बर में रह गए, दूसरे ने स्पीकर की हैसियत से वहां बैठे।
हम्म हम्म हाँ। हाँ।
तो ये तो शर्म उनको आनी चाहिए कि जिसने उनको अपनी पार्टी से मेंबर ऑफ Parliament बना के भेजा और वो जाकर के इस तरह की हरकत कर रहे हैं।
ठीक, ठीक ठीक है, ठीक है। सुधांशु जी अब जवाब दीजिए।
तो नीरज जी ने जो कुछ कहा बिल्कुल सही कहा है, और उन्होंने अपने कलम को भी बेचा, अपनी बुद्धि को भी बेचा और अपने पार्टी को भी बेचने का काम किया।
ठीक ठीक।